हालो स्टुडेंट कैसे चालू सब लोगों के स्टड़ी होप ही कि सभी लोग अच्छी पड़ाई करते हूंगे देखो मैं यहां पे आप लोगों को सब्सक्राइब लोगों को इसका फायदा होना चाहिए देखो आज हम लोग इसके पहले हमने सर्कुलर मोशन ग्रैविडेशन सर्कुलार मोशन की नूमिरिकल्स कैसे बनता है कैए उसके उपर जो इंपॉर्टंस फार्म इसके उपर मैंने चार्चा की ती उसके बाद में मैंने theory, theory की उपर कैसे मतलब कुछ important defines होता है, importance questions होता है, कैसे होता है, उसके उपर discussion क्या, बाद में मैंने gravitation के formulas, उसके बाद में gravitation की जो theory थे उसके उपर discussion, आज हम rotation motion के जो भी formulas होंगे importance, उसके उपर तोड़ी चर्चा करेंगे, मतलब बहुत तो होती है लेकिन क्या हो जाता बच्चो कि यहां पर रिविजन नहीं हो पाता है प्रॉपर वे से तो प्रॉपर वे से रिविजन कैसे करना चाहिए इसके लिए मैं वीडियो लेक्च्टर लेक्या आला हूं यह अपके उपर मतलब यूटुब पर अप्लोड करूंगा और ज हमें भी आता होगा तो इसलिए मैं यह रैपिट रिविजन का यह प्रोग्राम बना रहा हूं तो हम लोग बंडवाले है रैपिड रिविजन के जो फार्मुले से बच्च रोटेशन मोशन की इसके उपर सबसे पहले हमारे पास मोमेंट पी नर्श्या का फार्मुला है इस तो हम लोग बना दे कैसे यहां पर यम 1 र 1 स्क्वेर यम 2 र 2 स्क्वेर डा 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 डाश यम 1 र 1 स्क्वेर तो इसी को मोमेंट आप इनर्श्या इस इकोल टू लिख सकते हैं समेंशन आप आइस इकोल टू 1 तू 1 सम है ना सबकी लेकिन कहां से पालिटिकल के स्टाट होने लिए इंटिजर नमबर 1 तू 1 तू 1 ओके यम आइ मतलब इंटिजर नमर्स और यह भी आइ स्क्वेर हम इसको सिंपल लेंगेज में यम आइ मतलब ही हम लोग आई बिलिख सकते हैं मोमेंट आप इनर्श्या के लिए सिंबॉल आई लिख सकते हैं सिंपल में लिखना है तो में लिख सकते हैं सनुक्षण म मेंऊडा हम वराइसा बिलिख सकते हैं कोई पाबलो लोग संदिकने इसके इपनब इसा स्वार्मूले स Tools ओक निसर देको रोड़र्खो भनए त्म रॉसा मास ऐपन पर्टीकोल्स संटने इसससे इपनी वनस क्या पक्रिवत अंग स्यम आइस इसके डाइमेंशन भी अना सकते हैं मास है किलोग्राम लेंग्थ टुए टाइम नहीं इसलिए जिरो ओके समझ में आ रहा है यह बोर्ड लेवल पर दो मार्क के लिए भी कोश्चन्स आता है बच्चोई मैंने जैसे बता है आपको वैसे ही दो मार्क के लिए कोश्चन्स भी जाता है ऐसे सवाल बनते हैं ओके उसके बाद में रेडियस ऑफ गायरेशन क्या होता है तो रेडियस ऑफ गायरेशन के लिए सिंबॉल होता है बच्चोगे अब यही फार्मुला यही फार्मुले को कैसे लिखना शॉट में आई इस इकूल टू यम के इसकी वह बस आर के पे के लिखा है रेडियस ऑफ गायरेशन कोई भी आप कोई रोटेट करते हैं हम लोग है ना तो के इस इकूल टू रूट आप आई बाई यम इसका फार्मुला बनता है रेडियस ऑफ गायरेशन का के निकाल ला है तो डिवाट बाई यम यह स्क्वेर इसलिए रूट में इसका इसा उनिट होगा बच्चों हमारे लिए मीटर सीजे सेंटीमेटर अट डाइमेंशन यलवन बाकी जीरो आएंगे समझ में आ रहा है आप लोगों को यह तो लिखके लेना है या स्क्रीन शॉट निकालके भी आप लोग उतना कम चला सकते हो ओके बढ़ना बच्चों बागे इसके बाद में हमेरे पास काने ट्ैक इनर्जी आफ रो्टेटिंग जो पर बात करेंगे मतलब कानेटिक एनर्जी निकालना है रोटेड कोई चीज अगर रोटेड होती ह कै続 sour im एसी उसके लिए velocity V1 होगी, mass Y1, distance R1, ऐसे, है न, Y2, यहाँ पर V2, R3, YUM, YUN, REN, VN, पता है न, उसके angular velocity omega होगी, ठीक है, आप लोगों को सबसे पहले कानेटी के एनजी का फर्मूला पता है सबको, simple half YUM V2 होता है कि नहीं, ओके, यहाँ पर V क्या है, V is equal to R omega, अगर आपको पता नहीं है, तो फर्स्ट चाप्टर में, रैपेट रिविजन का फर्स्ट चाप्टर में दखना है, यहाँ पर सर्कुलार मोशन का जो फार्मूली उसमें लिखाता है, मैंने V is equal to R omega, क्या है, relation between linear velocity and angular velocity, याद है आप लोगों को, बिलकुल याद होगा, ओके, दिखाई द R लिखो, A, sorry, yes, theta, और यह, alpha, इसे याद है आपको, is equal to करके मैंने बताया ता आपको कुछ ने, बिच में R लिखना था, बिच में R लिखो, relation between linear displacement, angular, linear velocity, angular, linear acceleration, angular acceleration, ठीक है, आ रहा है के कुछ दान में, समझ में आ रहा है, बिल्गुल, बनना आगे बच्चो, चलो, बन रहा लिए R square omega square, V की value put किये, मैंने, समझ में आ रहा है, ओके, चलो, तो यह first particle के लिए, energy first, second के लिए, इसे बोलेंगे, यहाँ पर YM1, R1 square omega तो constant, angular velocity constant होती है, YM2, R2 square omega, यहाँ पर EN, तो हाँ, YM1, REN square omega square, सब की add किये, तो हम लोग क्या common निकाल सकते हैं, बताया आपको add करना 1 by 2, बचाए, YM1, R1 square, YM2, R2 square dash, YM1, R1 square omega square, बास समझ में आ रहा है, बच्चो, कोई टेंशन है, देखो, सब को add करके, मैंने, half common omega, इसको बोलते है, आए, पताया ना, इसके पहले मैंने different लिखी थी, तो kinetic energy of rotating body का formula 1 by 2, I omega square मिल रहा है, shortcut क्यूंकि मुझे formula ही बताना है, यहाँ पर shortcut formula के से ताहर करते है, क्या करती है, उसके उपर हम लोग बाप कर रहे, सब का concentration होना चाहिए बच्चो, ओके, ओई, आरा है, समझ में, कोई tension नहीं है, चलो, omega is equal to, हमने formula पढ़ाता, याद होगा, relation between angular velocity and frequency, omega is equal to twice by n, put up करें यहाँ पे, देखो, यहाँ पे, e is equal to 1 by 2i, अब इसका square करना, 2 का square, 4, pi square, young square, समझ में आ रहा है, कोई tension नहीं बच्चो, तो kinetic energy of rotating body is directly proportional to the square of frequency, समझ में आ रहा है, और भी ऐसे लिग सकते हैं, बच्चो, हम लोग, omega is equal to twice by t, वे वे, अब समझ में आ रहा है क्या, आरा है बच्चो, अबको, omega is equal to twice by upon t, period का formula था, पहला chapter, जाके देख लेना अच्छे तरह से, नहीं तो मैं लिंक में भी दे रहा हूं यहाँ पे, rapid revision का, ओके, तो put up कर सकते हैं, इसमें, तो kinetic energy is equal to 1 by 2i, यहाँ पे, 4 by square, t square, square है रहा, तो energy is inversely proportional square of, inversely proportional square of the period, यह भी निकाल सकते हैं, इसे अलग-अलग formula, देखो, यह original formula, हाप, I omega square, I मतलब moment of inertia, I मतलब moment of inertia, और omega होता है, कोन, angular velocity, angular velocity, समझ में आ रहा है, कोई tension, बच्चों, समझ में आ रहा है, बढ़ना आगे हम लोगों को, कानेटिक एनर्जी वा प्रोटेटिंग वड़ी, यह हम लोगों ने अब भी पड़ा है, कोई tension है, कुछ लोग रख सकते हैं, इसके लिए, यम के square भी रख सकते हैं, रखना है, तो कोई problem नहीं है, मितार रहो मच्चों में यहाँ, आप लोग screenshot भी निकाल सकते हो, अगर कुछ लोग होते हैं ना, सर लिखना नहीं, बिलकुल, ठीक है, शुर्लो अची तरसा एक दो बार, याद हो जाएंगे बच्चों, कोई tension नहीं, ओके, बढ़ने जा रहो बच्चों, आगे टॉर्क पढ़ना हो, पढ़ने वाले हम लोग, क्या टॉर्क, या relation between B होता है, ऐसे relation between B एक फार्मला होता है, ओके, शलो ये पेन ठोड़ा खराब हो रहा है, अरे बगवान, बच्चों चलो, आगे बढ़ रहा हो, मैं देखो यहाँ पे, हम लोग आगे बढ़ने जा रहे हैं, टॉर्क इस इक्वल टू आई अल्फा, वही object निकलना है, कुछ नहीं, simple सा, पत अल्फा दिखाना है बस, क्या दिखाना है, अल्फा, कैसे निकालो के, देखो, आप लोगों को एक्शिवली, ट्रक पता है, ट्रक किया होता है, पोर्स इपरपेंडिकुलर डिष्टंस, तो परपेंडिकुलर धिष्टंस रर मलेट रहे, या मोन य 27 तू पता ना, V यहाँ पही वेलासिटी है ओके तो यहां पे हमारे पास्ट टोर्क इस इकल टो फॉर्स पर्पेंडिकुलर डिश्टन्स हारे लेकिन फोर्स क्या होता है पता है मास इंटु एक्स रेलेशन यहाद है नियुटन का सेकड लॉफ इस इकल डू यह एक्सर रेलेशन का रिलेशन अब भी लिखाता मैंने यहाद कर लो लिखाता यह नहीं लिखाता तो A is equal to R alpha बराबर है को समझ में आ रहा है बच्छा आपको तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूं क्या यम A की value R into alpha चलो F की value put up करने जा रहा हूं मैं यम R alpha into R तो torque is equal to R square alpha समझ में आ रहा है बच्छो यम R square को क्या बोलते है हम लोग यादे किसी को यादे moment of inertia तो torque is equal to A alpha तैयर होगा कि नहीं हमारा पारमला तौ is equal to A into alpha relation between the car angular acceleration का torque का relations समझ में आ रहा है all is well बच्छो इसका कभी-कभी SI unit भी पूछते हैं SI unit क्या बोलोंगे बताओ force है force का SI unit होता है Newton distance का होता है meter बच्छो Newton meter को Joule भी बोलते है यादे आपको Newton meter को क्या बोलता है Joule भी बोलते है क्योंकि work का formula force into displacement force का unit Newton distance का यह है लेकिन work energy होने कारण Joule तो इसके dimension मैंने बहुत बार याद करके लिए यह ठीक है क्योंकि जेओ constant जैसे कि Newton जी और Joule जी Newton के dimensions क्या होते है यह मुँवन यलवन T-2 जूल जी बड़े भाई है इसलिए length बड़ी है बस देखो दोनों याद करो क्योंकि यह हमें लोगों को निकलने का काम होता है यह मुवन यलवन T-2 दोनों से में ओनली लेंद बड़े बड़े बाई है ना जूल जी बड़े बाई है इसलिए लेंट यल टूली कि बस बाकी कुछ नहीं समझ में आ रहा है बंड़ना आगे बच्चो ओके ओली वेल उसके बाद में हम लोग देखने वाले बच्चो कानेटिक एनरज आप रोटेटीं मोड़ी देखिए आज हम अभी जो पंड़ने जा रहे हो कानेटिक एनरज आप रोल रोलिंग मोशन है रोलिंग मोशन के बात कर रहे हैं हम लोग बंड़ना आगे रोलिंग मोशन करना है बच्चो ओके मतलब कोई चीज है यह रोलर है रोलर का चक्का इसे होता ना बढ़ा बहुत बढ़ा रोड को ऐसे दभा के चलता है ना बढ़ाबर है ना हम किसी बहुत यसे मोटे लोग वोते उनको भी बोलते है roller, क्या दबाई यार, बहुत बड़े-बड़े लड़की-गड़की रहे, तो class में बोलते हैं आम लोग, क्या दबाई है, क्या roller है, बोलते हैं, तो वैसे, देखो ये आगे भी जा रहा है तो इसके लिए linear velocity, straight line जा रहा है, और goal भी लेटिंग होता है और स्ट्रेट लाइन भी जाती है कोई चीज मतलब देखो गोल भी गुमने का काम चल और स्ट्रेड भी जारी है जारी है जारी है कि नहीं तो हम लोग इसको बोलते है रोलिंग मोशन समझ में आ रहा है बढ़ना आगे बच्चो तो कानेटिक एनरजी आप इसलिए को रोलिंग मोशन के लिए लिखनेया है हम किनेटिक एनरजिव ट्रांस्लेशन जारी है तो ट्रांसलेशन प्लास कानेट एंरजी आफ रोटेटीं मोशन मतलब six jya रही है रैंसलेशन कोई धुसरा एक कौन आ काम हो रहा है रोटेंड बी और गोल गुंसना भी चाल यह फर्मूला अभी 1 by 2 I omega square है किनेटिक एनर्जी आप रोलिंग मोशन का हम लोगों के पास यह फर्मूला मिला है ठीक है हाप M u square plus हाप I omega square यह हमारे पास किनेटिक एनर्जी आप रोलिंग मोशन का फर्मूला है in the term of linear velocity ऐसे भी आता है question in the term of linear velocity in the term of linear velocity मतलब V के form में ही यहां पर omega आ रहा है ना तो इसको कुछ नहीं करेंगे देखो इसको कुछ नहीं करेंगे किनेटिक एनर्जी आप रोलिंग मोशन इसको कुछ भी नहीं करेंगे अल्डिडी वीप के form में यहां पर नहीं है तो यहां पर हम काम करने जा रहे है वन बाइटू यम के स्क्वेर मैंने यहां पर अब लोगों का आई इस इकॉल टू यम के स्क्वेर पड़ा याद है इसका मतलब क्या है रेडिस आप गैरेशन के लिए फार्मुला इज इकॉल टू आप के स्क्वेर किया था कि नहीं मैंने और रिलेशन बिट्विन वी इस इकॉल टू आर ओमेगा याद है रिलेशन बिट्विन लीनेर वलासिटी और अंगूलर वलासिटी तो ओमेगा इसिकुवटू V-R बन रहा है इडिवट बाई र जाएगा चलो तो स्क्वेर तो इसके भी स्क्वेर बनेगा वी स्क्वेर डिवट बाई और कोहिशा के बत्चोव समझ में आ रहा है देखो आई की जो वल्यू वह यमके स्क्वेर है और omega v by relation between से तो हम लोग यहां पर kinetic energy of rolling motion is equal to half mv square common half mv square common देखो यहां पर भी है हाँ बाहर है mv बाहर है v square बाहर है तो यहां पर plus 1 यह बाहर निकाला ना plus 1 यहां पर कोन बच रहा है तो k square upon r square क्योंकि 1 by 2 yum v square बाहर है तो इसलिए मेरे पास in the term of linear velocity के फाहर में यह मिल रहा है मुझा फार्मूला हाप mv square bracket में 1 plus k square divided by r square किसका फार्मूला बच्चों यह kinetic energy of rolling motion का फार्मूला है ठीक है in the term of angular velocity बस v is equal to r omega r डाल दो यहां पर हाप यम इसके जगे पर r square omega square 1 plus k square upon r square बस v की value पुट की बाकी कुछ नहीं तो हाप यम omega square r को अंदर डाल रहे हैं देखो बच्चों r square plus k square upon r square यह r multiply जा रहा है r square तो मुझे finally kinetic energy of rolling motion का फार्मूला मिल रहा है 1 by 2 यम omega square यहां पर r square r से r मर गया तो k square यह मुझे kinetic energy of rolling motion का फार्मूला मिल रहा है मतलब इसके तीन फॉर्म मिले मुझे ओके दिखा ही तो दे रहा है बच्चों कोई tension नहीं है all is well है सब लोग ओके hoping कि बच्चों यह सभी आपको समझ में आता होगा कोई tension नहीं है चलो मिटार रहा हूं है यहां पर बच्चों बड़ो अगे बढ़ना है जलो पहला फर्मूला हाफ ymv square plus 1 by 2 i omega square यह translation motion यह rotating motion है in the term of linear velocity हाफ ymv square bracket में 1 plus k square by r square यह in the term of angular velocity के हाफ ym omega square bracket में r square plus k square है ओके चलो मिटर रहो बच्च मैं यहां पर ठीक है उसके बाद में देखने वाले हम लोग अभी इसको भी कट कर रहो मैं ठीक है उसके बाद में हम लोग बात करने जा रहे है कि लिनियर विलासिटी रिजिट वोड़ी कोई रोलिंग मोशन पर रखा इंक्लाइन प्लेन पर विदाउट स्लिपिंग मतलब स्लिप भी नहीं होना चाहिए है यह भी बात क्यों परधान होना बहुत ज़रुयत मतलब यहां पर जैसी कि ऐसे इंक्लाइनप्लेने यह यह इंक्लाइन प्लेनर सरपस से कितना थीटा इतना इंक्लाइन प्लेन है उके तो यह हीट होगी हमारे लिए होगी की नहीं? यहाँ पर कोई एक चीज है बच्चो इस चीज को हम देने वाले अंगुलर वीलासिटी ओके? तो इस चीज की हम लोगों को डिस्पलेस्मेंड होने वाला यस तो इसकी लीनियर वीलासिटी कितनी होगी जो स्ट्राइप मोशन से आ रहा है केड़ में सोख से ऐंग अजमे हैं तुम आजये गुंग जाया और रिंग रख दो या कोई स्पीर रखो स्पीर होता है न बराबर उसको भी रख दो तो इस दो देखके देखने ना तो यहां पर हम लोग देखो इसकी initial velocity 0 होगी जो भी होगी initial velocity ओके इसका displacement भी हो रहा है बढने बाट्चो कोिडेंशन नहीं है आप इसको rolling motion मिल रहा है कौण सा motion मिल रहा है rolling motion मिल रहा है बच्चो तोड़ी मारकर में प्राव्लम ना रही है बच्चो ओके कोई टेंशन में बढ़ेंगे आगे ठीक है तो यहां पर हमारे पास देखो इसके पास पहले यहां पर रुका है इसका मतलब पोटेंशिल एनर्जी है और यहां पर इसको कन्वर्जन होगा कानेटी के ने जॉप रोल रोलिंग मोशन में रोलिंग क्यों बढ़ा हो श्ट्रेट भी जा रहा है और गोल भी गुमेगी वह चीज जैसे कि स्पीर रखा रिंग रखे है सिलेंडर रखा हो है ना तो इससे निच्छाएगा तो पोटेंशिल एनर्जी का फार्मूला क्या होता है यम जी अच कानेटी वहीं की ऑनला वाहीयि एनर्जी आफ रोलिंग मोशन का फार्मूला इंडे टर्म उप लीनियर हूशिटी मुझे पाईटा लीनि रूशिटी करना है एंगुलर वलासिटी भी निकाल सकते कोई डेंशन्न म訴ular लेकिन धैस मुझे रख सकती नकलना तो यहाँ पर रख सकता ह मैं हाप yam v square 1 plus k square upon r square okay समझ में आ रहा है क्या हमें हाम अमन्त मिला बच्छो चलो yam se yam ko maar do यह तो इदर जाने वाला है तो 20gh is equal to v square यह multiply तो यह divide जाने वाला है 1 plus k square upon r square तो therefore v is equal to square गया तो root में आने वाला यह 20gh 1 plus k square upon r square यह बच्छो मुझे इस inclined plane पे कोई चीज रखने के बाद उसकी जो velocity linear velocity होगी वो तिया root of 20gh root of 20gh bracket है ना 20gh bracket में divided by 1 plus k square upon r square k is the radius of gyration है यह radius है ठीक है ठीक है जी acceleration due to the gravity हो और यह height है अब देखो यहाँ पर main importance आप लोगों को कुछ याद करना पड़ेगा जो ring के लिए जो radius of gyration होती k की value होती है r radius of gyration ring के लिए तो put up करने जारे देखो इसकी velocity कितनी होगी इसकी मतलब यहाँ पर ring रखोगे तो ring रखने के बाद यह यहाँ तक आने वाला नीचे यह ground surface ही है तो इसकी velocity कितनी होगी निकालेंगे तो देखों यहाँ पर 2gh formula मेरे पास 1 plus k के जगे पर क्या रखना है r square upon r square r से r को मरवा दो मतलब 1 तो v is equal to the toys gh divided by 2 2 से 2 मरवा दो तो velocity of the ring अगर ring रखोगे तो यहाँ पर इसका hit cube पर depend रहेगा जितनी ज्यादा heat उतनी ज्यादा velocity है ना देखो ना मतलब कोई कोई hiltation बहुत उचे ही तक होते है कुछों देखोगे तो छोटे पर यहाँ पर velocity कम जो बड़ा वाला होगा हीट से बहुत ज्यादा होगा है ना जो ज्यादा होगा वहाँ पर ज्यादा velocity मेलेगे रिंगोड उसके बाद में देखने वाले बच्चा हम लोग डिक्स डिक्स का radius of variation होता र रूट आप 2 यह याद करना पड़ेगा बच्चों यह इस वेरी इंपोर्टन्स यह वेरी इंपोर्टन्स है क्योंकि इसके कोई solution देनी क्योंकि जुर्ण नहीं हम लोगों को हम लोग रापिड रिविजन देख रहे तो देखो यहाँ पे V is equal to the root of twice gh 1 plus kk जगे पर रखना है यह फर्मुला याद करना है आप लोगों को के के जगे पर क्या रखना है बच्चों हम लोगों को यह रखना है आर का स्क्वेर क्योंकि इसका स्क्वेर है ना और यह रूट के बाहर और और अल्ड़ी आर स्क्वेर बात समझ में आ रहे हैं देखो तो यहां पर देखो टॉइस जी याच वन प्लस हाफ इसका मतलब क्या वन प्लस हाफ देड़ कैसे लिखते हैं हम लोग देड़ लिखनी की मेथर से हमारे पास थ्री बाइटू अरह देड़ मतलब तिन के आदे तो यह उपर गया बच्चों तो उपर जाने के कारण यह रखोगे तो डीक्स रखे तो विलासिटी मिलेगी बच्चों फोर जी अच बाइटृ इतनी विलासिटी होगे चला हम लोग अभी सॉलीड स्पीयर को रखेंगे किसको रखने वाले सॉलीड स्पीयर और उसके लिए कि हमारे पास्ट रूट अप टू बाइफाइव मल्टि इसका स्क्वेर करो तो रूट के बाहर, र बाहर था इसलिए र का स्क्वेर और अल्ड़ी अर डिवाइड़ी बाइट स्क्वेर ये फर्मूला याद करना है बच्छ आपको दिखा ही तो दे रहे ना ये फर्मूला यह बहुत इंपोर्टन से, और से र को मरवा दो तो वी equal to, देखो यहाँ पे, 5, 5, 7, है ना, 2GH, यहाँ पे 7 by 5, 5 उपर गए बच्चो, तो 5 to the 10GH upon 7, तो velocity मिल रहे है बच्चो, यहाँ पे, 10GH upon 7, ओके, आप देखना है, होलो स्पीयर देखेंगे, कौन सा, होलो स्पीयर, उसके लिए रेडियो साब गारेशन आए, तो आए, 2 by 3 into R, 2 by 3 into R, तो V is equal to the root of, तो इस, GH 1 plus, के की value है, यह root के बाहर क्यों आ रहा है, समझ में आ रहा है ना, square होने के कारण, यहाँ स्क्वेर अल्री, R से R को मरवा दो, तो देखो, 2GH, 3, 5, मतलब 5 by 3, तो V is equal to 6GH by 5, यह velocity में लिए होलो स्पीयर के, देखो, ring के लिए रेडियो साब गारेशन याद करना, बच्चों, दिखाई तो दे रहा है, आप लोगों को कोई doubt नहीं है, ओके, देखो, यहाँ पर आप लोगों को अगर दिखाई नहीं देते हैं, तो मुझे बता ना है, ओके, ठीक है, दिखाई दे रहा है, देखो नीचे, यह velocity का जो फार्मुला था, वो था, रूट आप टाइज देखाई दे रहा है, यह इंपोर्टन्स फार्मुला है, ठीक है, ओके, अलीच वेल, समझ में आ रहा है, बच्चों, आप लोगों को, ओके, आप दिखाई दे रहा है, चोलो मैंने कामेरा थोड़ा सेट करना बाकी था, आप देखो इंपोर्टन्स फार्मुला है, रूट अप टाइज ब्रैकेट में, डिवाट बाइज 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 र स्क्चर्ण, रिंका रिडियो सब गारेशन, के इस इकूल आप 2x3 र यह फार्मुला है, ठीक है, बच्चों बच्चों से वेलासिटी निकाली है, वैसे हम लोग आप देखाने जा रहे है, एकसर लेशन, क्या निकालने वाले है, एकसर लेशन, और इसके लिए बाकी सब कुछ वैसे की वैसे रहने वाला है, यह सब कर रहें का, यह रेडियो साब गायरेशन है उसके उपर चर्चा करेंगा हम लोग आरे गाड़ी का एक्सरेलेशन हो रहा है इसलिए एक्सरेलेशन हो रहा है इसलिए एक्सरेलेशन थर्ड कानेमेटिकल एक्वेशन रख रहा हूं है v2 is equal to u2 plus twice as लेकिन मैंने initial velocity कितनी रखी है यहां पर रेश्ट पर है फिलाल में तो v2 is equal to 2as तो मुझे एक्सरेलेशन निकालना है मतलब v2 divided by 2s यह क्या है निकालेंगे यह एंगल के अपोजिट साइड है तो देखो sin theta opposite है ना डिवन्ट भा हाइपोटेनिस है यह हाइपोटेनिस है उसका yes तो yes is equal to h upon sin theta रख सकता हूं है तो देखो a is equal to v की value क्या है इसके पहले महीं ने लिखके दी थी याद होना चाहिए v is equal to general formula 2gh1 plus k square upon r square यह value इसके हैंगे नहीं है तो इसका square है v का square है इसका मतलब बाहर twice gh 1 plus k square upon r square bracket close multiply 2 बराबरे यह की value है हमारे पास h upon sin theta कोईश्या के बच्चो 2gh 2h cancel बचाए बच्चे हो मेरे पास g sin divided था divide का divide इसलिए sin theta numerator में गया divided by 1 plus k square upon r square यह मुझे acceleration की value मिली है समझ माय रहा है इसके कारण ओके तो देखो बच्चो में यहां पर acceleration मतलब यहां पर रख रहा हूं formula आपको दिखाई दे रहा है सब acceleration is equal to यहां पर मुझे मिल रहा है g sin theta divided by 1 plus k square upon r square this is the acceleration मिल रहा है इंक्लाइन प्लेन पे acceleration मेरे पास है g sin theta divided by 1 plus k square divided by r square दिखाई देरा बच्चों अभी कोई टेंशन नहीं है all is well चला हमारे पास radius of variation already रिखा है मैंने ring का k is equal to r होता है इस पर रख दो तो a is equal to g sin theta divided by 1 plus r square upon r square k k जगे पे r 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 यह 1 हो गया तो r जावन तो a is equal to g sin theta divided by 1 plus 1 2 यह acceleration मिल रहा है ring का half acceleration मिल रहा है अगर ring रखी तो इसका acceleration half होगा डिक्स रखी तो a is equal to g sin theta 1 plus k के जगे पे r square यह रूट के बाहर और यह r square है तो गेड़ी बी कैंसल बच्चो तो यह half तो g sin theta देखो यहां पर half plus 1 देड़ कैसे लिखते है 3 by 2 2 यहां पर बच्चो हमारे पास 2 g sin theta divided by 3 मिल रहा है चलो यहां पर x relation क्या मिल रहा है g sin theta as it is 1 plus k के जगे पे यह तो 2 by 5 रोट के बाहर की क्योंकि उसका k का square है और यह r square यह r square है r से r को मरवा दो a is equal to देखो 5 1s of 5 plus 2 7 by 5 तो divide by 5 उपर गया g sin theta divided by 7 इसका समझ में आ रहा है न यह हो रहा है 7 by 5 था तो उपर जा रहा है divide का divide है इसलिए उपर shortcut मारने की कोशिश करेंगे हम लोग तो a is equal to यहां पर g sin theta divided by 1 plus k की value है 2 by 3 root के बाहर और यह r square और यह r square और यह r square cancel हो रहे तो a is equal to देखो 3 जा 3 plus 5 है ना 3 plus 2 5 और यह divided by 3 यह तो उपर 3 g sin theta divided by 5 sorry fire ना यह 5 यह acceleration मिला है बच्छो all is well बंड़ना आगे कोई डेंशन नहीं है चलो उसके बाद में principle of parallel axis principle of parallel axis देखेंगे हम लोग इसमें पूरे formula कवर करने की कोशिश कर रहे है बच्छा हम लोग ओके principle of parallel axis अपने देखाव होगा यह ऐसे था डाइग्राम ऐसे है ना यह से यह से एक्सेस यहां से एक पास यहां से एक पास दोनों के बीच में की जो दूरी हो यह अच्छे पता है ना तो हम लोग निकालते थे i o is equal to i c plus mh square i o मतलब n में से जो axis पास इसको आये बोलते है center से जो आले उसको ic बोलते है mass of the body h मतलब distance between two parallel axis इसको ऐसे भी रख सकते yam k square yam k square yam yas square आय मतलब moment of inertia अगर radius of gyration है तो o है point इसलिए o c है c तो yam yam cut करके हम लोग लिग सकते k o square case समझ में आ रहा है वैसे ही हम लोग perpendicular axis भी रख सकते यह parallel के लिए था यह perpendicular ठीक है इसे रख सकते हैं देखो यह ओके यह पी है तो x y z ओके तो यहाँ पर लिख सकता है i z is equal to i x plus i y इसको कैसे पढ़ते moment of inertia of a body about a given axis is defined as sum यह दोनों क्यांदे sum of moment of inertia i का मतलब moment of inertia of a passing through the center this axis कहां से pass हो यह लिए center product of mass of body a square of the distance between two parallel axis distance किसके पिछ में का दो parallel axis यह इसको यह इसको यह लिख सकते हैं तो k z square is equal to k x square और यहाँ पर k y square आपको पता ना yum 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 जो हो cancel हो जाएगा बस बाकी दूसरा कोजी भी नहीं कुछ लोग root में भी लिख सकते कोई tension ने बच्चो अबगर आपको root में लिखना है तो लिख सकते हो उसके बाद में हम लोग root के ring and cylinder के moment of inertia क्या होगे उसको याद करना पड़ेगा बच्चो क्योंकि syllabus में हम लोगों को इतना depth में नहीं दिया गया है ओके तो सबसे पहले rod लेको rod a rod में से अगर center में से कोई axis पास होती है तो center से होती इसलिए ic लिखते है और ic के लिए formula हमारे पास बच्चो ml square dot by 12 अगर वही एक aim से यह हो गया पहले center में से axis पास हुआ तो moment up inner chart ml square dot by 12 अब उसके radius of variation जो भी निकलना है तो निकाल सकते यह देखो k is equal to root of जैसे के हम लोग लिखते था ना i is equal to yum k square लिखते देगे नहीं तो k is equal to i by yum लिख सकते थे तो इसको कैसे लिखेंगे यह मैं square dot by 12 yum yum से यह मरवा दो यह बाहर आएगा root of 12 अंदर लिख सकते इसे अगर यही word में से end में से अगर axis pass करते कोई इंड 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 तोटल लेंग यह है इसके कितने तुकडे कर रहे है यह बाइटो अदा यह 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 बराबर है समय रहा है कौन सा principle लाग होगा आप परपेंडिकुलर यह दिखा दे रहे रहे ना दोनों axis परल्लेल और end में से उसको IO एड फाहम कर सकते हैm I O is equal to IC plus M Yacht square Yacht मतलब दोनों के बीच में के दुरी Yacht is equal to L by 2 मिला देखो लाए दोनों के बीच में के दुरी L by 2 यह L by 2 आएक्सिस इधर से पास करो इधर यम्यल स्क्वेर ड़ाट बाइ 12 प्लस यम इसकी वैल्वी है यल बाइ 2 तो यल स्क्वेर बाइ 4 क्योंकि इसका स्क्वेर है तो हम लोग करने जा रहे हैं यम्यल स्क्वेर ड़ाट बाइ 12 यहाँ पर यम्यल स्क्वेर इसको 12 करना है यह मोमेंट आप इनर्शा बच्चों हम लोगों के पास यहां पे मीड रहा है दिखाई तो दे रहा है बच्चों आप लोगों कोई टेंशन तो नहीं है ओके चलो बच्चों तो हम लोग अगे बंढ़ने वाले इसमें से अगर मीड पॉइंट में से करोगे मतलब यही रहा है एक सेंट्र से एक्सिस प्रहों मेड मतलब यहां से इसके मीड में सै समय मे Сभी तो प्लेंड यहीं है आप इसके तो कितने तुकड़ेह है इसर से लिए उथा इसके HOL गार सकते ठीके ना तो देखो वण टू यहां पे भी करना है फॉर का ना वं टू टू थ इसके लिए हमारे लिए येंड ओ ये सेंटर है तो क्या है प्रिंसिपल आयो इस इकूल टू आई सी प्लास या मैच स्क्वर्ड लोग एक्स इस्तेमाल कर सकते कुछ भी कर सकते यार कोई प्राब्लम नहीं है आयो यह है यह मैस कर ड़ाट बाट वाल याद करना पड़ेगा आ मिल्ट आप इनर्शा अगर सेंटर में से एक्सिस पास होगे रॉड में से रॉड रॉड इंपोर्टन से यम इसका यह अच्छे बच्छो यह स्क्वर्ड बाई 16 नहीं समझ में आ रहा है अरे यहल बाई पोर यहल का स्क्वर्यल पोर का 16 तो आयो इस इकूल टू यहां पे यहां पॉर्टी इसका यहां पोर्टी एक अर्यां से 3 कोरो 3 16 ना 48 आप बता आयो इस इकूल टू 4 प्लस 3 7 यह में स्क्वर्ड बाई 48 यह आयो मिल रहा है समय में आ रहा है वाग्चो यह रोड की उपर बतलब रोड में से संटर में से होगा यह में स्क्वर्ड बाई 12 स्क्वर्ड राई 3 इसे मीड़ पोइंट में से हो गया तो 7 1 स्क्वर्ड बाई 48 आप लोग के निखा सकते मियं हमेशा बोल आँ बच्चो आप लोगों को आई बाई यह फार्मुली इससे मल करना है तो आइशका से 1 यम स्क्वर्ड और 0 48 यहां यह मिल से एम मरवा दो तो क is equal to seven root में divided by 48 और यल बाहर निकाल सकते हैं कर सकते हैं हर टाइम पर कर सकते हैं मैं करके नहीं दे रहा है आप लोगों को याद होना चाहिए रेडियो सब्सक्राइशन कर से निकलना है ठीक है इसके बाद में बढ़ेंगे बच्छों हम लोग रींग के तरफ कौन से डागरम आप हमारे लिए मोमेंट आप इनर्शा निकलने के लिए रींग तो रींग का मो इसे पास हो तो इसके लिए होता इसी है इसे इकोल टू यह मार स्क्राइब यह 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 इसे पास करना तब यह मार स्क्राइब है ऑके समझ में रहा है ना मतलब कन्फीजन नहीं होना चाहिए बच्चों आप लोग को इसलिए बता रहो देखो अबोट इनी डाइमेटर अगर रहा तो क्या करेंगे about diameter मतलब कैसे देखो यह रिंगे है हमारे पास है ठेक है यह हमने ऐसे देखो diameter बना दिया और ये भी diameter है और ये center से इसको एक्स भोलेंगे इसको य ज्याप से बात समझ में आरे बच्चों मतलब मैं यह बता रहा हूँ ये देखो यह ऐसी है तो एक ऐसी है, डायमेटर, लेकिन दुसरी वाली है, जो है, जो एक्सेस है, एक मिनेट पेन लेता हूँ भच्छों में यहां पह, तो देखो एक संटर से पासवाला से है, मतलब उसका डायमेटर से कोई संबंदन यहे, एक है मतलब जो जेड एक्सिस है यह ऐसी देखो यह डाइमेटर बन रहा है क्या नहीं डाइमेटर मतलब इसको और इसको टच करने वाला पॉइंट बना चाहिए ना तो यह देखो वाला कर रहा है एक्स वाला भी कर रहा है लेकिन जेड़ वाला कर रहा है क्या नहीं तो आइजेड आइवाई स्वाइए यह एडी बन रहा है आइडी मतलब डाइमेटर बन रहा है लेकिन आइजेड जो है बच्चों वो आइसी है समझ में रहा है ना क्यों है मैंने ऐसे पास करके देखा आपको तो बच्चों यहां पर हम लोग लिख सकते है आइसी इस इकोल टू डू टॉएस्ल इड़ आइजेड की वल्यू आइसी है यह भी आइडी प्लस डूएसी सड्य मुझे डायमेटर अबंड इने डायमेटर बोला है तो आइसीग के वल्यू पता है सब लोगों को सेंट्रमेंसे रिंग मेंसे अगर ॹस पास होता है तो उसका मोमेंट ओप और इसका निकलना है तो मैंने बता आपको I by I क्या इसका YmR square by 2 multiply Ym, Ym से Ym मरवाद दो तो R by 2 समझ में आ रहा है, radius of variation निकाल सकते हैं, हर किसी का निकाल, यह ring का है अब देखना है tangent to explain, tangent to explain मतलब चोई यह, यह से और यह center से pass होना चाहिए और डाइमेटर बनना चाहिए यह radius है इस चीज को हम I O बोलते है, center से pass होता है ऐसी बोलते है, लेकिन इसका IC यह ID बोलके काम कर रहा है कर रहा ही देखोट पहले मैंने बोलाता कि यह center में से pass हो रहा है इसलिए मैंने I Z को IC बोलाता आज हम लोग इसमें जो पढ़ रहे है यह इसलिए पढ़ रहे है बच्चों देखो, यह ऐसे pass हो रहा है मतलब center से ही pass हो रहा है देखो, यह center है center से pass होना और डाइमेटर समझ में हारा है ना center से यह नहीं यह ऐसे, center से pass हो रहा है दूरी आ रहे तो IO, IC की वाल्यू है ID plus MS² तो बच्चों यहां के हम लोग लिख सकते, IO is equal to, ID की वाल्यू है मेरे पास, MR² by 2 plus MR², नहीं समझ में आ रहा है, H की वाल्यू आ रहे न, तो यह आधा और यह 1 by 2 मतलब आधा है, और यह 1 है ना आपाए, नहीं मतलब, तो हो गए, 3 by 2, MR², निकाल ले तो, K is equal to, रिडिक सकते, यहां पर, 3 by 2, MR² divided by M, M से M अरवादो, root of 3 by 2R, पता यार आपको यह, रेडियो साब गारिशन निकाल ले, चलो, यह, टेंजेंजेंचियल 2, मतलब, टेंजेंचियल 2, टेंजेंचियल 2, टेंजेंचियल 2, टेंजेंचियल 2, ट एक एंड में से पास हो रहा है बच्चो, दिखाएदे आपको, और एक सेंटर से, डाइमेटर नहीं बन रहा है, डाइमेटर नहीं बन रहा है, ध्यान रखना है यहां पर, तो यह हो गाया R, तो दोनों पैरलल है, क्योंकि यह, इसी सेंटर से, यह, एंड में से, तो IO is equal to IC plus स्क्वेर, अब IC की वैल्यू खाली MR स्क्वेर ही लिखना है, जो ओरीजिन है वो, ओरीजिनल वाली, और यह तो आरे, तो देखने, झाली, और जो दुती हूआ है, झाली है, तो люблю है, इस लिदेगी लिखना, हो यह, एछ दो सक्ताषरिक हैं, है… झाल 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 झाल